हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका SbG Channel में। तो दोस्तों आज के वीडियो डिस्कस करेंगे कॉलेज काउंसलिंग के बारे में। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है इस बार कॉलेज की काउंसलिंग हुई है और दोस्तों कॉलेज काउंसलिंग होने के बाद में अगर दोस्तों आपने बीए में एडमिशन लिया है, यानी कि बैचलर और बैचलर ऑफ आर्ट्स में अगर आपने एडमिशन लिया है तो दोस्तों उसमें आपको एक प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा होगा। वो प्रॉब्लम कौन सी है दोस्तों? वो प्रॉब्लम है आपकी सब्जेक्ट चॉइस की। जी हाँ दोस्तों, सब्जेक्ट चॉइस। तो दोस्तों हमारे बीए में एडमिशन लेने के बाद में सब्जेक्ट चॉइस कब से होने वाले हैं वो मैं आपको कंप्लीट इस वीडियो के माध्यम से समझाने वाला हूं, जिससे आपको अच्छे से समझ में आ सके और दोस्तों आप बीए में सब्जेक्ट चॉइस करते टाइम पर कोई भी गलतियां ना कर पाओ। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखें जिससे आपको समझ में आ जाए और वीडियो को शेयर कर देना सभी दोस्तों के साथ। इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लेना है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है और इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में आपको क्लियर बता दिया गया है कि आपकी जो सब्जेक्ट चॉइस होनी है वो सब्जेक्ट चॉइस कब से होंगे। देखिए दोस्तों इसमें थोड़ा सा नीचे आना है और इसमें आपको थर्ड नंबर के पैरा को ध्यान से समझना है, थर्ड नंबर के पैरा को। तो दोस्तों हम थर्ड नंबर के पैरा को पूरा अच्छे से समझते हैं। पहले तो हम पूरा पढ़ लेते हैं इसमें क्या लिखा गया है। देखिए ध्यान से देखना है दोस्तों, वीडियो को पूरा देखें तभी आपको समझ में आ पाएगा। प्रवेश नियम एवं मार्गदर्शी सिद्धांत की खंडिका 2.36 के अनुक्रम में जो आपका एडमिशन प्रोसेस का जो एडमिशन प्रक्रिया आया था बीए में, एडमिशन प्रोसेस की जो रूल बुक जारी की गई थी उस रूल बुक के 2.3.6 के पैरा में दोस्तों स्नातक कला संकाय, स्नातक कला संकाय का मतलब होता है यूजी, यूजी के क-, स्नातक का मतलब हो गया दोस्तों यूजी और यूजी के अंदर आता है दोस्तों आपका बीए, यानी कि कला संकाय का मतलब होता है दोस्तों बीए। तो बीए के समस्त आवेदकों के लिए अनिवार्य होगा कि क्या अनिवार्य होगा दोस्तों? तो दोस्तों बीए के समस्त आवेदकों के लिए, समस्त छात्रों के लिए जो अनिवार्य है कि दिनांक 18 नवंबर से दिनांक 12 दिसंबर तक, तारीख को ध्यान से समझना दोस्तों, दिनांक 18 नवंबर से दिनांक 12 दिसंबर तक सीट संख्या के आधार पर, सीट संख्या के आधार पर विषय समूह का चयन करते हुए, विषय समूह का चयन करते हुए संबंधित महाविद्यालय के माध्यम से ऑनलाइन पोर्टल पर विषय समूह की जानकारी अद्यतन करवाएंगे, यानी कि उपलब्ध करवाएंगे। संबंधित शासकीय अनुदान प्राप्त या अशासकीय निजी अशासकीय महाविद्यालय ऐसे आवेदकों की जानकारी निर्धारित समय सीमा में पोर्टल पर सुनिश्चित करना करेंगे। ठीक है, इसका क्या मतलब है दोस्तों, पहले तो ये समझ लीजिए। तो दोस्तों जब आपने बीए में एडमिशन लिया है, बीए का जो प्रोसेस था, रूल बुक थी, उस रूल बुक को मैंने आपको वीडियो के माध्यम से पूरा प्रॉपरली समझाया था। ओके, तो उस रूल बुक के 2.36 पैरा में दिया गया था कि जो यूजी बीए के स्टूडेंट हैं उन समस्त छात्रों को अनिवार्य होगा कि दिनांक 18 नवंबर से दिनांक 12 दिसंबर तक यानी अभी 18 नवंबर से चेंज कर दिया गया है दोस्तों। 18 नवंबर की जगह इसको कितना कर दिया है, 24 दिसंबर कर दिया है। कितना कर दिया है, सॉरी 24 नवंबर से। अब दोस्तों 18 नवंबर नहीं है, ये 24 नवंबर, इसको ध्यान रखिए। 24 तारीख को चेंज कर दिया है, 24 नवंबर कर दिया है और 12 दिसंबर कर दिया है। 12 दिसंबर जो कि सही है। तो 24 नवंबर से 12 दिसंबर तक आपने, जब आपको याद होगा दोस्तों, आपने जो चॉइस फिलिंग की थी, चॉइस फिलिंग करते टाइम पर ओनली आपने क्या सिलेक्ट किया था, ओनली आपने बीए सिलेक्ट किया था, ना कोई इसमें Subject Select किए थे। बीए के अंदर बहुत सारे सब्जेक्ट होते हैं जैसा कि आपको पता होगा। तो दोस्तों आपने ओनली क्या सिलेक्ट किया था, बीए सिलेक्ट किया था, यानी कि कोर्स सिलेक्ट किया था, ना कि आपने Subject Select किए थे। तो दोस्तों अब जो Subject Select हो रहे हैं ना, वो Subject Select करने का ऑप्शन आपको मिल चुका है। जी हाँ दोस्तों, कब से कब तक मिल चुका है, 24 नवंबर से 12 दिसंबर के बीच में। कब से कब तक दोस्तों, 24 नवंबर से 12 दिसंबर के बीच में आपको अपने कॉलेज से, कहाँ दोस्तों, अपने कॉलेज से सीट संख्या के आधार पर, मतलब कि आपने जिस कॉलेज में लिया है एडमिशन, उस कॉलेज की सीट संख्या के आधार पर आपको क्या करना होगा, विषय समूह का चयन करना होगा। यानी कि बीए के अंदर आपको अब Subject Select करने होंगे और जो Subject Select होंगे दोस्तों वो संबंधित महाविद्यालय, यानी कि जिस कॉलेज में एडमिशन लिया है उस कॉलेज के माध्यम से आपको ऑनलाइन सबमिट करने होंगे सब्जेक्ट। ऑनलाइन आप जैसे कि एमपी ऑनलाइन के माध्यम से नहीं कर पाएंगे। आप सोच रहे हैं ऑनलाइन, ऑनलाइन का मतलब एमपी ऑनलाइन के माध्यम से कर सकें, जी नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं होगा। आप केवल कहाँ से कर पाएंगे दोस्तों, 18 नवंबर से लेकर दोस्तों चौबीस दिसंबर, बारह दिसंबर, सॉरी चौबीस नवंबर से बारह दिसंबर के बीच में आप केवल सब्जेक्ट जो सिलेक्ट कर पाएंगे, जिस कॉलेज में आपने एडमिशन लिया है उसी कॉलेज में, उसी कॉलेज की आईडी से, और जो कॉलेज के जो, जो कंप्यूटर ऑपरेटर होते हैं वही कर पाएंगे, और कोई आपके सब्जेक्ट को सिलेक्ट नहीं कर पाएगा। ओके, यहाँ तक आपको सारी बात क्लियर हो गई होंगी। और दोस्तों आपने चाहे दोस्तों गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लिया हो, चाहे आपने प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लिया हो, आपको जो Subject Select करने होंगे, बीए के Subject Select करने होंगे, आपको अपने कॉलेज में जाकर ही Subject Select करने होंगे और दोस्तों निर्धारित समय सीमा में करने होंगे। कौन-कौन सी समय सीमा रखी गई है, 24 नवंबर से 12 दिसंबर। तो दोस्तों यहाँ तक आपको सारी जानकारी मिल गई होगी। अब आपके जो Subject Select हो रहे हैं उस तारीख को ध्यान से सुनिए, वो तारीख है 24 नवंबर से 12 दिसंबर। और दोस्तों एमपी ऑनलाइन के माध्यम से आप Subject Select नहीं कर पाएंगे। इसके लिए आपने जिस कॉलेज में एडमिशन लिया है उसी कॉलेज में जाना होगा, चाहे आपने गवर्नमेंट में लिया हो चाहे आपने प्राइवेट में लिया हो, उसी कॉलेज से आप Subject Select कर पाएंगे। बीए में बहुत सारे सब्जेक्ट होते हैं, बीए में कौन-कौन से सब्जेक्ट होते हैं वो इसके बारे में अलग से आपको वीडियो के माध्यम से बता दूंगा। उस वीडियो में आपको क्लियर पता चल जाएगा कि बीए में कौन-कौन से सब्जेक्ट होते हैं। ओके, उम्मीद कर रहा हूँ सारी जानकारी समझ में आ गई होगी। तो वीडियो को शेयर कर देना सभी के साथ साथ, जिससे बीए के जितने भी सारे स्टूडेंट हैं सभी स्टूडेंट को इसके बारे में नॉलेज मिल सके। ओके, वीडियो को यहीं पर करते हैं समाप्त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।